हेलो एवरीवन, आज मैं आपको गाजर का हलवा बनाने का बिल्कुल नया तरीका बताने वाली हूँ। इस तरीके से हलवा बहुत ही जल्दी बनेगा और एकदम स्वादिष्ट हलवा बनकर के तैयार हो जाएगा। कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट हलवा अगर आप बनाना चाहती हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही ज़्यादा आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो सकती है, क्योंकि सर्दियों का मौसम है और हलवा खाने का सबका मन करता है। तो आप इस तरीके से गाजर का हलवा बहुत ही जल्दी बना सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। तो आपको लेनी है गाजर। तो ये मैंने ढाई किलो गाजर को अच्छे से धो करके इस तरह से आपको इनको कद्दूकस कर लेना है। मीडियम साइज़ के कद्दूकस से इनको घिस लीजिएगा फ्रेंड्स। आपको गाजर अच्छे से घिसकर अगर आप बनाते हैं तो हलवा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। आजकल आपने यूट्यूब पर वीडियो देखी होंगी कि गाजर को बिना घिसे गाजर का हलवा बनाए, लेकिन वो हलवा बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं लगता है। आप इस तरीके से हलवा बनाएँगे तो आप देखिएगा आप हर बार यही तरीका अपनाएँगे। इस तरीके से हलवा बहुत ही ज़्यादा जल्दी भी बनता है और इसके टेस्ट के तो कहने ही नहीं है, इतना ज़्यादा ही स्वादिष्ट लगता है। तो ये मैंने ढाई किलो गाजर को अच्छे से घिस लिया है, कद्दूकस कर लेना है। और इस तरह से फ्रेंड्स आपको मीडियम साइज़ के कद्दूकस से ही इनको कसना है, जिससे हमारी जो ये हलवा है न ज़्यादा मोटा रहे और न ज़्यादा बारीक रहे, क्योंकि पहले ज़माने में से ऐसे ही हलवा बनता चला आ रहा है। कद्दूकस करके हम हलवा बनाते हैं, हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ये मैंने सारी गाजर को अच्छे से कस लिया है। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और इस पर एक कढ़ाई रखेंगे और देखिएगा जो ये हलवा बनेगा बहुत ही जल्दी बनने वाला है। तो चलिए गैस को ऑन कर लेते हैं और इस पर हम एक भारी तले वाली कढ़ाई रख लेते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, कढ़ाई आपको भारी ही लेनी है। हल्की कढ़ाई में अगर आप हलवा बनाते हैं तो हलवा जो नीचे से तले में लग जाता है और इसकी स्मेल हलवे पूरे हलवे में आ जाती है, जिससे वो खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है और हलवा बनाते टाइम आपको हलवे इस गाजर को बीच-बीच में चलाते रहना है, जिससे नीचे तक का गाजर अच्छे से गल जाए। तो ये मैंने सारी गाजर इस कढ़ाई के अंदर डाल दी है। अब आपको इसको अच्छे से इस कढ़ाई में ऐसे दबा देना है। तो फ्रेंड्स आप इसमें गाजर डालते वक्त बिल्कुल भी चीनी मत डालें। सबसे पहले आपको गाजर डाल करके इस पर एक प्लेट या थाली रख करके कोई भारी चीज़ इसके ऊपर रख दीजिएगा। पहले इनको गाजरों को भाप में अच्छे से आपको गलाना है। जब गाजर अच्छे से गल जाए तभी इसके बाद आपको इसमें चीनी डालनी है। अगर आप कच्ची गाजर में चीनी डाल देते हैं तो ये गाजर गलने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगाती है और इतनी जल्दी हमारा हलवा नहीं बन पाता है। तो इस तरीके से आप हलवा बनाते हैं तो हमारी ये गाजर बहुत जल्दी गलती है और हलवा भी बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनता है।
तो गाजर हमारी अच्छे से गल चुकी है। इस तरह से हम गाजर को पहले प्लेट रख करके दो मिनट के लिए ढक देते हैं और ऐसे हमारी गाजर बहुत ही जल्दी गल जाती है। तो आप वीडियो में देख रहे हैं गाजर का टेक्सचर कैसा हो गया है। गाजर खूब अच्छे से गल चुकी है। ये हमने गाजर को चेक भी कर लिया है। तो अब हम इसमें चीनी डालेंगे। ये मैं ढाई किलो गाजर में इस तरह से देखिए दो कटोरी चीनी मैंने इसमें डाल दी है। तो ढाई किलो गाजर में आप दो कटोरी मीडियम साइज़ की चीनी भर करके डाल दीजिएगा, क्योंकि गाजर में अपना भी मीठापन होता है तो इसमें ज़्यादा चीनी की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। मैंने इसमें दो कटोरी चीनी डाली है। तो इसे अच्छे से हमें इस तरह चलाते रहना है और चीनी डालने के बाद गाजर में से पानी निकल जाता है। तो इस पानी को अब अच्छे से हमें सोखना है। तो देखिएगा दस मिनट के अंदर ही ये पानी अच्छे से सूख जाता है और फिर आपको इसमें बाद में क्या डालना है, क्या-क्या चीज़ें मैं इसमें डालूँगी, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, कम टाइम में टेस्टी खाना बनाना सिखाती हूँ, जो आपको बहुत ही ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद भी होता है। तो अब हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट्स में आप कुछ भी डाल सकते हैं जो आप खाना पसंद करते हैं। तो मैंने इसमें खाली काजू और बादाम डाले हैं। इनको मैंने बारीक बारीक कर लिया था और अब इसे इसमें मिक्स कर देते हैं। और ये मैंने लिया है खोया। तो ये मैंने दो किलो दूध का खोया निकाला हुआ था पहले से ही, ये इसमें हम डाल देते हैं और खोया डाल करके अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारा गाजर का हलवा बन करके तैयार है। खोया डालने के बाद बस पाँच मिनट आपको इसे चलाना है और ये हमारा बहुत ही टेस्टी गाजर का हलवा बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से एक बार हलवा बना करके ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि ये हलवा बिल्कुल ऐसे लगता है जैसा आप हलवाई स्टाइल में हलवा खाते हैं। शादी ब्याह में आपने हलवा खाया होगा, बिल्कुल वही टेस्ट इस हलवे का आता है। तो एक बार मेरे बताए गए तरीके से हलवा ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही जल्दी बनेगा और एकदम बहुत ही टेस्टी हलवा बनता है। तो अच्छे से हमने मावे को मिक्स कर दिया है इसमें और अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी सर्दियों में गाजर का हलवा ज़रूर बनाइएगा। एक बार इस ट्रिक से गाजर का हलवा बना करके आपने खा लिया तो आप हर बार यही तरीका अपनाएंगे। तो चलिए गर्मा गर्म ये गाजर का हलवा हमने सर्व कर दिया है। एक बार आप भी ज़रूर टेस्ट करके बताइएगा कि आपको मेरा ये हलवा कैसा लगा। तो अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में अगली नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सबको मेरी नमस्ते। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो रोज़ लेकर के आती हूँ।
तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सबको मेरी नमस्ते।